हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel Shubham E classes में। आज की हमारी क्लास Static Gk की क्लास होने वाली है और आज की क्लास में हम Static Gk के top 30 very very important question discuss करने वाले हैं। अगर आपका भी आने वाला आर्मी का एग्जाम है, चाहे आपके एग्जाम army gd है, क्लर्क है, ट्रेड्समैन है, टेक्निकल है, आज की क्लास सभी के लिए समान रूप से महत्वपूर्ण होने वाली है। तो सभी को अपना कंप्लीट टेस्ट लगाना है। मैं उम्मीद करूंगा सेशन आपके आने वाले एग्जाम के लिए हेल्पफुल होगा। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। और क्लास स्टार्ट करने से पहले ये वाला प्रश्न मैंने कल की क्लास में होमवर्क के लिए दिया था, तो लगभग सभी विद्यार्थियों ने सही आंसर किया है। प्रश्न था, शहर उज्जैन किस नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा, शिप्रा नदी। चलिए अपनी क्लास की तरफ चलते हैं। तो देखिएगा, प्रश्न आपके Static Gk के हैं और प्रश्नों की संख्या टोटल 30 है। टारगेट मैं आपको दे रहा हूं 28 क्वेश्चन राइट करने का। टारगेट थोड़ा सा आपको हाई लेवल का दिया है, सभी को अचीव करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, अल्लाह रखा खान कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? ऑप्शन आपके सामने है। अगर आपको किसी भी प्रश्न का आंसर देने के लिए ज़्यादा समय चाहिए तो आप सेशन को रोक सकते हैं। तो आंसर मैच कीजिएगा। अगर आप सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है, तबला आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अल्लाह रखा खान तबला वाद्य यंत्र बजाते थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने स्क्रीन पर, कुचिपुड़ी किस राज्य का प्रसिद्ध नृत्य है? Super important and very very repeatable question है। Kuchipudi is the famous dance of which state? Option है आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, ओडिशा या फिर मणिपुर। तो आंसर मैच कीजिएगा। अगर आप सभी ने इसका ऑप्शन ए आंसर दिया है आंध्र प्रदेश, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ चलते हैं, आपके सामने स्क्रीन पर है, जल्दी से आंसर दीजिएगा। और ये वाला क्वेश्चन वेरी वेरी स्टैटिक है। विश्व प्रसिद्ध पेंटिंग मोनालिसा किसकी कृति है? Whose work is the world famous painting Mona Lisa? Option आपके सामने है, जल्दी से आंसर दीजिएगा। ऑप्शन बोल देते हैं Leonardo da Vinci, Angela Merkel, Hillary Clinton या फिर अमृता शेरगिल। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर ऑप्शन ए रहेगा, लियोनार्डो दा विंसी की कृति है मोनालिसा, ये आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने स्क्रीन पर है, जल्दी से इसका आंसर देंगे। निम्न में से कौन सा तमिलनाडु का प्रमुख त्योहार है? Which of the following is the main festival of Tamil Nadu? Option है हॉर्नबिल, पुष्कर मेला, पोंगल या फिर लाई हरोबा।
तो राइट आंसर ऑप्शन सी सभी ने दिया होगा। पोंगल जो है यह तमिलनाडु का प्रमुख त्योहार है। इसके साथ हॉर्नबिल भी आपके एग्जाम में आ चुका है। हॉर्नबिल कहाँ का है? हॉर्नबिल नागालैंड का एक फेस्टिवल है। पुष्कर मेला राजस्थान में होता है। और जो लाई हरोबा त्योहार है ये आपका मणिपुर में मनाया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने स्क्रीन पर। आरुविले आश्रम कहाँ स्थित है? Where is Auroville Ashram located? Option है असम, पांडुचेरी, लक्षद्वीप या फिर छत्तीसगढ़। तो राइट आंसर अगर आप सभी ने ऑप्शन बी को दिया है पांडुचेरी, आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आरुविले आश्रम पांडुचेरी में स्थित है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्लास की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने स्क्रीन पर है। रानीखेत किस राज्य का प्रमुख पर्वतीय पर्यटन स्थल है? सुपर इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी स्टैटिक है और वेरी वेरी इजी क्वेश्चन है। ऑप्शन आपके सामने है, समय चाहिए तो सेशन को जरूर रोकिएगा, आंसर मैच कीजिएगा। अगर आप सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है उत्तराखंड, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सेवन, किसान घाट किसका समाधि स्थल है? Super important and very very static question. Option है लाल बहादुर शास्त्री का, लाला लाजपत राय का, जगजीवन राम का या फिर चौधरी चरण सिंह का। जल्दी से बताइएगा किसान घाट किसका समाधि स्थल है? सही जवाब ऑप्शन डी रहेगा चौधरी चरण सिंह। जिन्होंने भी ऑप्शन डी को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने, जयप्रकाश नारायण का लोकप्रिय उपनाम क्या है? जल्दी से आंसर दीजिएगा। What is the popular surname Jayaprakash Narayan? Lokmanya, Loknayak, Bangabandhu या फिर दीन बंधु। तो ऑप्शन अगर आप सभी ने बी को आंसर दिया है लोकनायक, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। लोकनायक जो है जयप्रकाश नारायण का लोकप्रिय उपनाम है। लोकमान्य सभी को पता है बाल गंगाधर तिलक, दीनबंधु सभी को पता होगा C F Andrews. Question number nine, किस शहर को अरब सागर की रानी कहा जाता है? Which city is called the queen of Arabian Sea? Ahmedabad, Kochi, Kanpur, Coimbatore. क्या आंसर करोगे?
तो मैच करिएगा, अगर आप सभी ऑप्शन बी को आंसर दे रहे हैं, कोची आपका राइट आंसर होगा। कोची को अरब सागर की रानी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर दस देखिए जी, मलेशिया की राजधानी का नाम क्या है? What is the name of the capital of Malaysia? Macau, Kuala Lumpur, Tashkent, Jerusalem. Option B अगर आप सभी आंसर दे रहे हैं कुआलालंपुर आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, गुलाब का फूल किस देश का राष्ट्रीय प्रतीक है? Rose flower is the national symbol of which country? Canada, Bangladesh, Iran, Spain. बताओ जी जल्दी से क्या आंसर करोगे इस प्रश्न का। सही जवाब ऑप्शन सी रहेगा, ईरान का राष्ट्रीय प्रतीक है गुलाब का फूल। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है? चलिए क्वेश्चन नंबर बारह देखिएगा, सामने स्क्रीन पर है, एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Where is the headquarter of Asian Development Bank located? Brussels, Vienna, Cairo, Manila. तो एशियाई डेवलपमेंट बैंक यानी कि एडीबी, इसकी स्थापना 1966 में हुई थी। पहला प्रश्न आपका ये बनेगा, ध्यान रखिएगा। इसका हेडक्वार्टर मनीला में है और मनीला कहाँ पे है? फिलीपींस में है, ये आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ चलते हैं, आपके सामने है, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ स्थित है? क्वेश्चन नंबर तेरह है आपके सामने, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ स्थित है? जल्दी से आंसर दे दो इस प्रश्न का। ऑप्शन है भोपाल, रांची, देहरादून या फिर Bengaluru. Where is the Indian Institute of Forest Management located? तो बिल्कुल करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन ए रहेगा, भोपाल में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ है? भोपाल में है। और देहरादून में आप आंसर मत करना, देहरादून में क्या है? राष्ट्रीय वन अनुसंधान संस्थान, राष्ट्रीय वन अनुसंधान संस्थान। ये दोनों की दोनों क्वेश्चन आपके अलग अलग हैं। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान भोपाल मध्य प्रदेश और राष्ट्रीय वन अनुसंधान संस्थान देहरादून। सभी को क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौदह है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर चौदह है, क्षेत्रफल के आधार पर विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है? आंसर दीजिए जल्दी से, रूस, कनाडा, अमेरिका या फिर चीन। Which is the largest country in the world by area? तो क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा देश कौन सा है? रूस है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। और चाइना क्या है? जनसंख्या के आधार पर सबसे बड़ा देश है, ये आप सभी को पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है आपके सामने स्क्रीन पर, प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? When is Pravasi Bharatiya Divas celebrated? इसको एनआरआई डे भी बोलते हैं। तो ये मनाया जाता है नौ जनवरी को। ऑप्शन आपका यहाँ पर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सोलह की तरफ चलते हैं, आपके सामने स्क्रीन पर है, जल्दी से आंसर दीजिएगा इस प्रश्न का। कन्याकुमारी का रॉक मेमोरियल किस महापुरुष से संबंधित है? With which great man is the rock memorial of Kanyakumari associated? Option है राजा राममोहन राय, स्वामी विवेकानंद, स्वामी दयानंद सरस्वती या फिर महात्मा बुद्ध। बताइए क्या आंसर करोगे? तो आप में से जो भी ऑप्शन बी को आंसर दे रहे हैं, स्वामी विवेकानंद, आपका आंसर करेक्ट है। कन्याकुमारी का रॉक मेमोरियल का संबंध स्वामी विवेकानंद जी से है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित है, किस अनुच्छेद में वर्णित है आपको ये बताना है। The executive power of the union is vested in the president is described in which article? तो देखिएगा अनुच्छेद तिरपन के अंदर वर्णित है कि संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित है। अब आपको एक क्वेश्चन और ध्यान रखना है, भारत का एक राष्ट्रपति होगा, यह किस अनुच्छेद में है? तो ये अनुच्छेद बावन में है, ये आपको ध्यान रखना है, राइट। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अठारह आपके सामने, किसे अफ्रीकन गांधी कहा जाता है? जल्दी से इसका आंसर दे दो। Who is called African Gandhi? Option है Khan Abdul Ghaffar Khan, Nelson Mandela, Abraham Lincoln, George Washington. तो अफ्रीकन गांधी बोला जाता है नेल्सन मंडेला को। ऑप्शन आपका बी इस प्रश्न का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है आपके सामने स्क्रीन पर, जल्दी से आंसर देंगे। What is the full form of PTI?
तो पीटीआई की फुल फॉर्म क्या है? Press trust of India. Option आपका यहाँ पर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपके सामने स्क्रीन पर। आंसर दीजिएगा, गीतांजलि किसकी रचना है? गीतांजलि की रचना किसने की? सिंपल सा प्रश्न है, ये प्रश्न किसी का भी गलत नहीं होगा। Very very static question. Option D आपका राइट आंसर होगा, रविंद्रनाथ टैगोर की रचना है गीतांजलि। क्वेश्चन नंबर आपके सामने ट्वेंटी वन है, पुलित्जर पुरस्कार कब प्रारंभ किया गया? When was the Pulitzer Prize started? 1920 में, 1965 में, 1915 में, 1917 में। तो आंसर मैच करेंगे अगर आप सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है, 1917 आपका आंसर करेक्ट है। और एक क्वेश्चन और बनता है आपके एग्जाम में, पुलित्जर पुरस्कार का संबंध किससे है? तो ये आपको ध्यान रखना है, यह पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है। पुलित्जर पुरस्कार की शुरुआत कब हुई? 1917, और यह पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार है। क्वेश्चन नंबर 22 आपके सामने है स्क्रीन पर। खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जल्दी से आंसर दे दो। Where is the headquarter of Food and Agriculture Organisation located? Montreal, Vienna, Washington DC या फिर रोम? तो खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय रोम में है। ऑप्शन आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 23 देखिएगा स्क्रीन पर है, किस ग्रह को संध्या का तारा कहा जाता है? Which planet is called evening star? तो देखिएगा संध्या का तारा या फिर सुबह का तारा है ना, शाम का तारा या फिर सुबह का तारा किसको बोलते हैं? राइट आंसर ऑप्शन बी रहेगा, शुक्र ग्रह को बोला जाता है। क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर दिया है? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 24 है। क्वेश्चन नंबर 24 है, हिंडोन वर्ग रेखा किन देशों के मध्य स्थित है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से इस प्रश्न का आंसर देंगे। ऑप्शन है जर्मनी और फ्रांस, अमेरिका और कनाडा, पोलैंड तथा जर्मनी, उत्तर कोरिया तथा दक्षिणी कोरिया। तो हिंडन वर्ग रेखा जो है यह पोलैंड और जर्मनी के मध्य है। ऑप्शन आपका सी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 25 आपके सामने, किस नदी के रोम जो है यह किस नदी के तट पर बसा है? On the banks of which river is Rome situated. और देखिएगा इसका पीडीएफ आपको हमारे Telegram Channel पर अपलोड हो जाएगा थोड़ी देर में। अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम ज्वाइन करेंगे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपसे हमारी जितनी क्लासेस होंगी उसका पीडीएफ मैं साथ के साथ दे दूंगा, राइट। तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है, अगर आपको इस क्लास का पीडीएफ चाहिए और हमारी सभी क्लासेस का पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको इंस्टाग्राम का लिंक भी मिलेगा, आप चाहे तो मेरे साथ इंस्टाग्राम पर भी ज्वाइन हो सकते हैं। तो रोम किस नदी के तट पर बसा है? रोम जो है यह टाइबर नदी के तट पर बसा है। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। बढ़ते हैं नेक्स्ट पे, क्वेश्चन नंबर 26 आपके सामने स्क्रीन पर। माओरी जनजाति का संबंध है मध्य अमेरिका से, बोर्नियो से, न्यूजीलैंड से या फिर मलेशिया से। तो माओरी जनजाति जो है यह न्यूजीलैंड से संबंधित है, न्यूजीलैंड में पाई जाती है। ऑप्शन आपका सी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 27 देखो जी, भारत के कितने राज्य समुद्री तटरेखा से लगे हुए हैं? How many states of Indian are adjoining the sea coast line? बताइए जल्दी से। सही जवाब ऑप्शन डी रहेगा। भारत के नौ राज्य ऐसे हैं जो समुद्र तटरेखा से लगे हुए हैं। जिन्होंने ऑप्शन डी को आंसर दिया है उनका आंसर करेक्ट है। और कमेंट बॉक्स में ये जरूर बताइएगा कि कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं, कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं जो समुद्र तटरेखा से लगे हुए हैं। यहाँ पे हमने राज्यों की बात करी है, कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं जो समुद्र तटरेखा से लगे हुए हैं, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ये आपका प्रश्न होमवर्क का है। क्लियर। क्वेश्चन नंबर 28 सामने देखिएगा स्क्रीन पर है, नाथुला दर्रा किस राज्य में है? Nathula pass is in which state? Jammu Kashmir, Uttarakhand, Arunachal Pradesh, Sikkim. सही जवाब ऑप्शन डी रहेगा। नाथुला दर्रा जो है यह सिक्किम में है। ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 29 देखिए स्क्रीन पर, निम्न में से कौन सा शहर मांडवी नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शन बोल देते हैं डिब्रूगढ़, हरिद्वार, वाराणसी, पणजी। सही जवाब आपका ऑप्शन डी रहेगा। जिन्होंने ऑप्शन डी को आंसर दिया है पणजी, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। पणजी शहर गोवा में है और यह मांडवी नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी, आज का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर, जल्दी से आंसर देंगे। निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में स्थित है? Which of the following national park is located in Gujarat? Option आपके सामने है, अगर आपको आंसर देने के लिए समय चाहिए तो आप सेशन को ज़रूर रोकिएगा।
तो आंसर मैच करेंगे। अगर आप सभी ने ऑप्शन ए को आंसर दिया है, गिर राष्ट्रीय उद्यान आपका करेक्ट आंसर है। गिर राष्ट्रीय उद्यान जो है यह गुजरात में लोकेटेड है। तो दोस्तों ये थे आपके आज के top thirty very very important question. मैं उम्मीद करूंगा सेशन आपको हेल्पफुल लगा होगा, क्वेश्चंस की क्वालिटी, क्वेश्चन का कलेक्शन आपको पसंद आया होगा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर नहीं किया है तो जल्दी से करेंगे। मैं उम्मीद करूंगा सेशन आपको पसंद आया होगा। बताइएगा इन तीस प्रश्नों में आज का आपका स्कोर कितना है। हमारे चैनल को इतना लाइक, इतना शेयर, इतना सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं कल किसी और अच्छे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।